दोस्तों, आज के इस Video के माध्यम से मैं आपको star delta starter का पूरा Control Circuit Diagram इस प्रकार से एक्सप्लेन करने वाला हूं, जिससे कि आपको पूरा सर्किट डायग्राम आपके माइंड में रिमेंबर हो जाए। दोस्तों, ये तो आपको मालूम होगा कि जो star delta starter होती है उस स्टार्टर में हमें तीन कॉन्टेक्टर का इस्तेमाल करना पड़ता है। एक तो होता है स्टार कॉन्टेक्टर, दूसरा होता है डेल्टा कॉन्टेक्टर और तीसरा होता है मेन कॉन्टेक्टर। इनका काम क्या होता है wiring में आप समझ जाओगे। इन तीनों कॉन्टेक्टर के अलावा आपको इस्तेमाल करना पड़ता है टाइमर। जो आप यहाँ पे टाइमर इस्तेमाल करोगे वो टाइमर आपका ऑन डिले टाइमर होना चाहिए। इन सभी इलेक्ट्रिकल डिवाइस के अलावा आपको ओवरलोड रिले का भी इस्तेमाल करना पड़ता है मोटर के प्रोटेक्शन के लिए। इसके अलावा Control Circuit Diagram में फ्यूज, स्टॉप पुश बटन और स्टार्ट पुश बटन का इस्तेमाल करना पड़ेगा। अब ये जो सभी इलेक्ट्रिकल डिवाइस है इनका हमें wiring करना है। तो wiring करने से पहले हमें लॉजिक मालूम होना चाहिए कि किस कंडीशन में हमें किस डिवाइस को ऑन करना है और किस डिवाइस को ऑफ करना है। तो star delta starter का जो लॉजिक होता है उसमें कहा गया है कि जो हमारा स्टार्ट पुश बटन है, जैसे कि ये वाला जो पुश बटन है, इसको यदि हम प्रेस करते हैं तो सबसे पहले स्टार कॉन्टेक्टर ऑन होना चाहिए। तो इसका लॉजिक बना लेते हैं, उसके बाद बाकी लॉजिक को हम समझेंगे, उसके बाद उनका wiring करेंगे, ठीक है। तो स्टार कॉन्टेक्टर को ऑन करना है तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे कनेक्टर का इस्तेमाल कर लेता हूँ। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ कि जो मेरा फेज सप्लाई है, ये वाला फेज सप्लाई है, तो इस फेज सप्लाई से वायर को लेके जा रहा हूँ और जो मेरा फ्यूज है इसको पावर सप्लाई प्रोवाइड कर देता हूँ। फ्यूज के बाद पावर सप्लाई जाएगा ओवरलोड रिले के लिए। ओवरलोड रिले का जो 95 नंबर का टर्मिनल होता है, इस टर्मिनल पे हमें वायर को कनेक्ट करना होता है। फिर ओवरलोड रिले का जो 96 नंबर का टर्मिनल है वहां से पावर सप्लाई जाता है स्टॉप पुश बटन के लिए। स्टॉप पुश बटन को इनपुट पावर सप्लाई दे देंगे और आउटपुट से पावर सप्लाई को ले जाके स्टार्ट पुश बटन को पावर सप्लाई प्रोवाइड कर देंगे। और जो स्टार्ट पुश बटन है इसके आउटपुट टर्मिनल से पावर सप्लाई को ले जाके जो हमारा स्टार कॉन्टेक्टर होता है इस कॉन्टेक्टर को पावर सप्लाई प्रोवाइड कर देंगे। तो मैं यहाँ पे डायरेक्टली एक वायर के जरिए पूरा पावर सप्लाई प्रोवाइड कर देता हूँ। इस प्रकार से आप देख सकते हो फेज सप्लाई गया फ्यूज में, फ्यूज के बाद ओवरलोड रिले, ओवरलोड रिले के बाद में स्टॉप पुश बटन और स्टॉप पुश बटन से पावर सप्लाई चला गया स्टार्ट पुश बटन में और स्टार्ट पुश बटन से पावर सप्लाई चला गया है स्टार कॉन्टेक्टर के ए वन टर्मिनल पे। और इसी कॉन्टेक्टर का जो ए टू टर्मिनल होता है वहां पे हमें न्यूट्रल सप्लाई कनेक्ट करना होता है। तो ये जो न्यूट्रल सप्लाई वाली लाइन है, इसी लाइन के साथ में इस कॉन्टेक्टर को मैं न्यूट्रल सप्लाई प्रोवाइड कर देता हूँ। तो मैं इस वायर को थोड़ा सा एक्सटेंड करके यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूँ इस प्रकार से, जिससे कि यहाँ से फेज सप्लाई कनेक्ट हो गया और यहाँ से न्यूट्रल सप्लाई कनेक्ट हो चुका है। अब ये जो स्टार्ट पुश बटन है इसको यदि हम प्रेस करेंगे तभी जाके पावर सप्लाई आगे फ्लो होगा। इसको रिलीज कर देंगे तो यहाँ पे ओपन हो जाएगा, जिसके वजह से पावर सप्लाई आगे फ्लो नहीं हो पाएगा। तो इस कंडीशन में हमें क्या करना होता है कि जो स्टार कॉन्टेक्टर है इस कॉन्टेक्टर को होल्ड करने के लिए होल्डिंग सर्किट बनाना होगा। तो होल्डिंग सर्किट बनाने के लिए हमें क्या करना होगा, स्टार कॉन्टेक्टर का ही जो एनो कॉन्टेक्ट है, जैसे कि मैं यहाँ पे एनो कॉन्टेक्ट ला दिया, ठीक है, ये एनो कॉन्टेक्ट है। तो ये वाला जो एनो कॉन्टैक्ट है इस एनो कॉन्टैक्ट को हमें इस स्टार्ट पुश बटन के पैरेलल में कनेक्ट करना होगा।
तो इसके लिए मैं यहाँ से एक वायर इस्तेमाल करता हूँ और इस वायर को थोड़ा सा आगे तक लेके चला जाता हूँ, क्योंकि मुझे इसी वायर के जरिए बाकी कॉन्टेक्टर को, टाइमर को पावर सप्लाई भी प्रोवाइड करना है। ये जो वायर है इसको मैं स्टॉप पुश बटन के आउटपुट टर्मिनल से इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूँ क्योंकि इसको प्रेस करने के बाद सभी डिवाइस हमारा ऑफ हो जाना चाहिए। अब ये जो एनो कॉन्टैक्ट है इसको मैं इनपुट पावर सप्लाई प्रोवाइड कर देता हूँ इस प्रकार से। इसके आउटपुट से भी एक वायर को लेके जाना है तो यहाँ से मैं ऐसा कर देता हूँ और इसके बाद दोबारा से एक वायर को लेके हमारा जो स्टार्ट पुश बटन है इसके आउटपुट टर्मिनल के साथ इसको कनेक्ट कर देता हूँ इस प्रकार से। तो ये हो गया स्टार कॉन्टेक्टर का एनो कॉन्टैक्ट। इस एनो कॉन्टैक्ट के द्वारा हम इस कॉन्टेक्टर को होल्ड करेंगे, मतलब कि स्टार्ट पुश बटन को प्रेस करने के बाद हमारा कॉन्टेक्टर हमेशा ऑन रहेगा। दोस्तों यदि आप भी इस प्रकार का सर्किट Diagram बनाना चाहते हैं तो EdrawMax सॉफ्टवेयर का आप इस्तेमाल कर सकते हो। इस सॉफ्टवेयर में आपको बहुत सारा टेम्पलेट मिल जाता है। जैसे कि मैं यहाँ पे अगर न्यू प्रोजेक्ट बनाने जाऊँ तो न्यू प्रोजेक्ट में मुझे यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा कि किस प्रकार का मैं पूरा प्रोजेक्ट बनाना चाहता हूँ। हम सभी के सभी इंजीनियरिंग फील्ड से रिलेट करते हैं, तो यहाँ पे जो इंजीनियरिंग है इस पे मैं क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पे जो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग लिखा हुआ है इस पे क्लिक कर देता हूँ। इस पे क्लिक करने के बाद मेरे सामने बहुत सारा टेम्पलेट आ गया। जिस भी टेम्पलेट का मैं इस्तेमाल करना चाहूँ सिंपली उसका इस्तेमाल कर सकता हूँ। जैसे कि यदि मुझे कोई चाहिए star delta starter का, देखते हैं यहाँ पे star delta starter का कोई सर्किट Diagram है क्या। सर्च करने के बाद यहाँ पे टेम्पलेट ओपन हो चुका है। आप देख सकते हैं यहाँ पे पिक्टोरियल टाइप का star delta starter का पावर wiring बताया गया है। यहाँ पे Diagram वाली star delta starter है। तो जो भी आपको सर्किट Diagram चाहिए उसका इस्तेमाल आप डायरेक्टली कर सकते हो यहाँ पे क्लिक करके, ठीक है। दोस्तों ये जो सॉफ्टवेयर है इस सॉफ्टवेयर में आपको सिंबल भी मिल जाता है। जैसे कि मैं यदि यहाँ पे सर्च करूँ पुश बटन, इसको सर्च करता हूँ तो मेरे सामने यहाँ पे पुश बटन का सिंबल भी मिल जाएगा और आइकॉन भी मिल जाएगा। तो मुझे जो भी चाहिए मैं यहाँ से सिंपली उसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकता हूँ। जैसे कि स्टार पुश बटन के लिए इसका इस्तेमाल कर सकता हूँ और स्टॉप के लिए ये वाला हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो अभी तक जो हमने कनेक्शन किए इस कनेक्शन में हमारा जो स्टार्ट पुश बटन है इसको प्रेस करते ही स्टार कॉन्टेक्टर ऑन हो जाएगा। अब इसके बाद में जो star delta starter होती है इसके लॉजिक में ये कहा जाता है जैसे ही स्टार कॉन्टेक्टर ऑन हो इसके साथ साथ जो मेन कॉन्टेक्टर है वो भी ऑन होना चाहिए, मतलब कि स्टार कॉन्टेक्टर के ऑन होते ही मेन कॉन्टेक्टर ऑन होना चाहिए। तो स्टार कॉन्टेक्टर के द्वारा ही हमें मेन कॉन्टेक्टर को चालू करना है। तो हम क्या करेंगे, जो स्टार कॉन्टेक्टर है इस कॉन्टेक्टर का जो एनो कॉन्टेक्ट है, जैसे कि यहाँ पे एनो कॉन्टेक्ट है तो इसको मैं कॉपी करके पेस्ट कर देता हूँ और जो एनो कॉन्टेक्ट है इसको ले जाके जो मेरा मेन कॉन्टेक्टर है इस कॉन्टेक्टर के सर्किट में इसको कनेक्ट कर दूंगा। कैसे कनेक्ट करूंगा आप यहाँ पे देखिए, मैं क्या करता हूँ कि यहाँ से एक वायर को ले जाके मेरा जो एनो कॉन्टैक्ट है इसको इनपुट पावर सप्लाई प्रोवाइड कर दूंगा और इसके आउटपुट टर्मिनल से पावर सप्लाई को ले जाके मेन कॉन्टेक्टर का जो ए वन टर्मिनल होता है उसके साथ पावर सप्लाई प्रोवाइड कर दूंगा।
और उसके बाद इस मेन कॉन्टेक्टर को न्यूट्रल सप्लाई इस पॉइंट से प्रोवाइड कर दूंगा। अभी के टाइम पे मैं डायरेक्टली इन तीनों को पावर सप्लाई प्रोवाइड कर देता हूँ इस प्रकार से। अब इसके बाद में जो star delta starter होती है उसमें ये कहा जाता है कि जो हमारा स्टार कॉन्टेक्टर है उस कॉन्टेक्टर को केवल हमें मोटर के स्टार्टिंग के समय ही चालू करके रखना है। जैसे ही हमारा मोटर 80% तक चला जाए, मतलब कि मोटर का आरपीएम यदि 80% पहुंच जाए, तो उस कंडीशन में हमें स्टार कॉन्टेक्टर को ऑफ करना होगा और डेल्टा कॉन्टेक्टर को चालू करना होगा। अब जैसे ही स्टार कॉन्टेक्टर ऑफ होगा तो इसका जो एनो कॉन्टेक्ट है वो भी तो ओपन हो जाएगा, और जैसे ही ये एनो कॉन्टेक्ट ओपन होगा इस कंडीशन में क्या होगा, मेन कॉन्टेक्टर हमारा ऑफ हो जाएगा। जबकि star delta starter में हमें हमेशा मेन कॉन्टेक्टर को चालू करके रखना होता है। तो हमें यहाँ पे क्या करना होगा कि ये जो कॉन्टेक्टर है इस कॉन्टेक्टर को होल्ड करने के लिए होल्डिंग सर्किट बनाना होगा। होल्डिंग सर्किट बनाने के लिए हम क्या करेंगे, मेन कॉन्टेक्टर का जो एनो कॉन्टेक्ट है, जैसे कि यहाँ पे एनो कॉन्टेक्ट है तो मैं इसको कॉपी पेस्ट कर देता हूँ और इसको ले जाके यहाँ पे रख देता हूँ। अब ये जो एनो कॉन्टेक्ट है इस एनो कॉन्टेक्ट को पावर सप्लाई यहाँ से प्रोवाइड कर दूंगा और इसका जो आउटपुट टर्मिनल है इस टर्मिनल को ले जाके मेरा जो ये वाला कॉन्टेक्ट है इसके साथ कनेक्ट कर दूंगा इस प्रकार से। अब इसके बाद जो star delta starter का लॉजिक होता है उसमें ये कहा जाता है कि जो हमारा स्टार कॉन्टेक्टर है इसको हमें थोड़ी देर के बाद में ऑफ करना है और इसको ऑफ करने के बाद हमारा जो डेल्टा कॉन्टेक्टर है इसको ऑन करना है। तो स्टार कॉन्टेक्टर को थोड़ी देर के बाद में ऑफ करने के लिए और डेल्टा कॉन्टेक्टर को थोड़ी देर के बाद में चालू करने के लिए हम टाइमर का इस्तेमाल करेंगे। तो ये जो टाइमर है इस टाइमर को पावर सप्लाई मेन कॉन्टेक्टर के पावर सप्लाई के द्वारा जाना चाहिए, मतलब कि इसके एनो कॉन्टैक्ट के द्वारा जाना चाहिए। तो आप चाहें तो मेन कॉन्टेक्टर का जो एनो कॉन्टैक्ट है उसको लाके यहाँ पे कनेक्ट करके इसको पावर सप्लाई प्रोवाइड कर सकते हो, या फिर आप चाहें तो टाइमर को पावर सप्लाई इस वाले पॉइंट से प्रोवाइड कर सकते हो। तो मैं इसी के जरिए पावर सप्लाई प्रोवाइड कर देता हूँ। ओके, तो मैंने टाइमर को यहाँ पे ला दिया। अब ये जो टाइमर है इस टाइमर को पावर सप्लाई मेन कॉन्टेक्टर के एनो कॉन्टैक्ट के द्वारा जाना चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हो दोनों कंडीशन में ओपन है तो पावर सप्लाई हम यहाँ से दे सकते हैं। मतलब कि हमारा जो मेन कॉन्टेक्टर है इस कॉन्टेक्टर के चालू होने के बाद ही टाइमर को चालू करना है। तो पावर सप्लाई यहाँ से ले जाके टाइमर का जो ए वन टर्मिनल है उस पर कनेक्ट करेंगे और टाइमर का जो ए टू टर्मिनल होता है उस पर हमें न्यूट्रल सप्लाई प्रोवाइड करना होगा इस पॉइंट से। तो मैं डायरेक्टली वायर को कनेक्ट कर देता हूँ इस प्रकार से। तो ये जो टाइमर है इस टाइमर को पावर सप्लाई प्रोवाइड करने के लिए हमने कनेक्शन तो कर दिए। अब इस टाइमर के द्वारा हमें स्टार कॉन्टेक्टर को ऑफ करना है और डेल्टा कॉन्टेक्टर को चालू करना है। तो यदि हमें किसी कॉन्टेक्टर को ऑफ करना हो तो इसके लिए हम उसके सर्किट में एनसी कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल करेंगे। तो मैं एक एनसी कॉन्टैक्ट ला देता हूं। यहाँ पे मेरे पास एनसी कॉन्टैक्ट है। इस कॉन्टैक्ट को लाके हमें इस पॉइंट पे कनेक्ट करना होगा। ये जो एनओ कॉन्टैक्ट है इसको थोड़ा सा नीचे कर देता हूँ। तो टाइमर का एनसी कॉन्टैक्ट हम यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे, जिससे क्या होगा, टाइमर में जो भी हम टाइम सेट करेंगे उतना टाइम के बाद ये जो एनसी कॉन्टैक्ट है ये ओपन हो जाएगा, जिसके वजह से जो पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो हो रहा था वो पावर सप्लाई कट हो जाएगा।
अब ये जो टाइमर है, इस टाइमर के द्वारा हमें डेल्टा कॉन्टेक्टर को चालू करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, जो हमारा टाइमर है, इस टाइमर का जो एनओ कॉन्टैक्ट होगा, जैसे कि मैं यहाँ पे एक एनओ कॉन्टैक्ट बना देता हूँ। तो ये जो टाइमर का एनओ कॉन्टैक्ट है, इसके द्वारा पावर सप्लाई हम डेल्टा कॉन्टेक्टर को प्रोवाइड कर देंगे। इसके लिए मैं क्या करता हूँ, ये जो फेज सप्लाई है, इसी फेज सप्लाई से एक वायर को लूप करके ये जो एनओ कॉन्टैक्ट है इसको पावर सप्लाई प्रोवाइड कर देता हूँ और इसके आउटपुट टर्मिनल से पावर सप्लाई को ले जाके डेल्टा कॉन्टेक्टर को पावर सप्लाई प्रोवाइड कर दूंगा और इसी कॉन्टेक्टर को न्यूट्रल पावर सप्लाई इस पॉइंट से प्रोवाइड कर दूंगा। तो मैं डायरेक्टली पूरे वायर को कनेक्ट कर देता हूँ। अब ये जो star delta starter का सर्किट है, इस सर्किट में हमें एक और लॉजिक को ऐड करना है, मतलब कि आखिरी लॉजिक को ऐड करना है। जो star delta starter होती है, इस स्टार्टर में ये कहा जाता है कि जो स्टार कॉन्टेक्टर है और जो डेल्टा कॉन्टेक्टर है, इन दोनों कॉन्टेक्टर में से केवल एक कॉन्टेक्टर एक समय ऑन होना चाहिए। यदि गलती से दोनों कॉन्टेक्टर चालू हो जाएगा तो इस कंडीशन में ब्लास्ट हो सकता है। तो आपको क्या करना होगा, ये जो स्टार कॉन्टेक्टर है और जो डेल्टा कॉन्टेक्टर है, इन दोनों को आपस में इंटरलॉक करना है। तो इंटरलॉक करने के लिए जैसे कि आपको मालूम है, हमें एनसी कॉन्टेक्ट का इस्तेमाल करना पड़ता है। तो ये जो एनसी कॉन्टेक्ट है, इस कॉन्टेक्ट को ले जाके ये जो स्टार कॉन्टेक्टर का सर्किट है, इस सर्किट में हम कनेक्ट करेंगे। इस वाले पॉइंट पे मैंने एनसी कॉन्टेक्ट को कनेक्ट कर दिया। ये जो एनसी कॉन्टेक्ट है, ये एनसी कॉन्टेक्ट मेरा जो डेल्टा कॉन्टेक्टर है इसका एनसी कॉन्टेक्ट होगा। तो मैंने यहाँ पे डेल्टा एनसी लिख दिया। अब जिस प्रकार से हमने स्टार कॉन्टेक्टर के सर्किट में डेल्टा कॉन्टेक्टर का एनसी कॉन्टेक्ट इस्तेमाल किए हैं, इसी प्रकार से डेल्टा कॉन्टेक्टर के सर्किट में स्टार कॉन्टेक्टर का जो एनसी कॉन्टेक्ट होगा उसको लाके यहाँ पे कनेक्ट करना होगा। तो मैं इसी को कॉपी पेस्ट कर देता हूँ, इसको ले जाके यहाँ पे इस प्रकार से रख देता हूँ। तो अभी के टाइम पे जो हमने कनेक्शन किए, इस कनेक्शन में हमने क्या किए, जो स्टार कॉन्टेक्टर है इस कॉन्टेक्टर का जो एनसी कॉन्टेक्ट है उसको हमने डेल्टा कॉन्टेक्टर के सर्किट में कनेक्ट कर दिए, जिससे कि स्टार कॉन्टेक्टर यदि ऑन हो जाए तो ये वाला जो कॉन्टेक्ट है ये ओपन हो जाए, जिसकी वजह से सर्किट को ब्रेक करके रखे। इसी प्रकार से डेल्टा कॉन्टेक्टर यदि ऑन होता है तो इस कंडीशन में हमारा स्टार कॉन्टेक्टर ऑन नहीं होना चाहिए, इसीलिए हमने यहाँ पे एनसी कॉन्टेक्ट को कनेक्ट कर दिए, वो भी डेल्टा कॉन्टेक्टर का। तो केवल हमें इतना ही कनेक्शन करना होता है star delta starter के control wiring में। अब ये जो पूरा कनेक्शन, ये कनेक्शन कैसे वर्क करेगा इसको भी एक बार समझ लेते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमारे पास फेज सप्लाई है और यहाँ पे न्यूट्रल सप्लाई है। जो फेज सप्लाई है वो फेज सप्लाई फ्यूज से होते हुए ओवरलोड रिले को जाएगा। ओवरलोड रिले का एनसी कॉन्टेक्ट हमने इस्तेमाल किए हैं, तो पावर सप्लाई आगे फ्लो होते हुए स्टॉप पुश बटन को जाएगा और यहाँ से power supply start push button को जाएगा। और जो हमारा पावर सप्लाई इस वाले वायर में भी फ्लो होगा, लेकिन आप देख सकते हो यहाँ पे एनओ कॉन्टेक्ट है तो फेज सप्लाई इस पॉइंट पे रहेगा, इस पॉइंट पे रहेगा, इस पॉइंट पे रहेगा और इस पॉइंट पे रहेगा। इसके आगे पावर सप्लाई फ्लो नहीं होगा। अब यदि मैं स्टार्ट पुश बटन को प्रेस करूं तो क्या होगा, पावर सप्लाई यहां से फ्लो होते हुए डायरेक्टली स्टार कॉन्टेक्टर को ऑन कर देगा।
star कॉन्टेक्टर के ऑन होने से क्या होता है कि जो इसका एनओ कॉन्टैक्ट है, जैसे कि ये वाला एनओ कॉन्टैक्ट और ये वाला एनओ कॉन्टैक्ट, ये क्लोज हो जाएंगे और साथ ही साथ में स्टार कॉन्टेक्टर का जो एनसी कॉन्टैक्ट है वो ओपन हो जाएगा। मतलब कि ये वाला सर्किट कंप्लीट हो जाएगा और ये वाला सर्किट ओपन हो जाएगा। तो स्टार कॉन्टेक्टर के ऑन होने से इसका जो एनओ कॉन्टैक्ट है वो क्लोज हो गया, जिसके वजह से पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होते रहेगा स्टार कॉन्टेक्टर को ऑन करके रखने के लिए। इसी कॉन्टेक्टर के साथ में हमने यहाँ पे एनओ कॉन्टैक्ट इस्तेमाल किए हैं, तो पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होके मेन कॉन्टेक्टर को चालू कर देगा, साथ ही साथ में टाइमर को भी पावर सप्लाई प्रोवाइड कर देगा। टाइमर में जैसे ही पावर सप्लाई जाएगा तो इसका काउंटडाउन स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे हमने मेन कॉन्टेक्टर का एनओ कॉन्टैक्ट इस्तेमाल किए हैं, तो क्या होगा, मेन कॉन्टेक्टर को होल्ड करने के लिए यहाँ से भी पावर सप्लाई फ्लो होना स्टार्ट हो जाएगा। अब जैसे कि मैंने आपको बताया, टाइमर में जैसे ही पावर सप्लाई जाएगा इसका काउंटडाउन स्टार्ट हो जाएगा। मान लेते हैं कि हम इस टाइमर में 10 सेकंड का टाइम सेट कर दिए। 10 सेकंड कंप्लीट होते ही टाइमर हमारा ये वाला जो एनसी कॉन्टैक्ट है इसको ओपन कर देगा। इसको ओपन करते ही स्टार कॉन्टेक्टर ऑफ हो जाएगा और इस टाइमर के टाइम कंप्लीट होते ही ये वाला जो टाइमर का एनओ कॉन्टैक्ट है इसको क्लोज कर देगा। इसको क्लोज करते ही पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होते हुए डेल्टा कॉन्टेक्टर को चालू कर देगा। मतलब कि स्टार कॉन्टेक्टर ऑफ हो जाएगा और डेल्टा कॉन्टेक्टर ऑन हो जाएगा। तो जैसे कि आपने देखा, जब हम स्टार्ट पुश बटन को प्रेस करेंगे तो सबसे पहले स्टार कॉन्टेक्टर और मेन कॉन्टेक्टर ऑन होगा और इसके बाद जैसे ही हमारा मोटर रन करना स्टार्ट कर देगा तो जितना टाइम हम टाइमर में सेट करेंगे उतना टाइम के बाद में स्टार कॉन्टेक्टर ऑफ हो जाएगा और जो डेल्टा कॉन्टेक्टर है ये कॉन्टेक्टर ऑन हो जाएगा। ठीक है, अब यदि हमें मोटर को ऑफ करना है तो ऑफ करने के लिए सिंपली स्टॉप पुश बटन को प्रेस कर देंगे, मोटर ऑफ हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, दोस्तों ये जो सर्किट Diagram है, इस सर्किट Diagram का मैं पीडीएफ आपके लिए बना देता हूं, जिससे कि आप इसको सेव करके आसानी से कभी भी पढ़ सको। तो पीडीएफ फाइल बनाने के लिए मुझे जाना पड़ेगा फाइल में, और फाइल में जाने के बाद यहाँ पे मुझे करना होगा एक्सपोर्ट। एक्सपोर्ट करने के बाद आपको मुझे देना है पीडीएफ में। मैं चाहूँ तो आपको वर्ड में, एक्सेल में, पीपीटी में या फिर अदर फाइल में भी आपको प्रोवाइड कर सकता हूँ। पीडीएफ सबसे बेस्ट रहेगा, तो पीडीएफ पे क्लिक कर दिया और यहाँ पे नाम लिख देता हूँ, star delta starter control wiring के नाम से ये पीडीएफ रहेगा। इसको मैं एक्सपोर्ट कर देता हूँ। यहाँ पे एक्सपोर्ट हो चुका है। आप देख सकते हैं पीडीएफ का क्वालिटी बहुत ही अच्छा है, आप इसको जूम करके भी पढ़ सकते हैं। दोस्तों यदि आप भी इस प्रकार का सर्किट Diagram बनाना चाहते हैं तो इसके लिए आप EdrawMax सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल कर सकते हो। ये जो सॉफ्टवेयर है, ये सॉफ्टवेयर विंडो पे इस्तेमाल कर सकते हो, मैक पे इस्तेमाल कर सकते हो, लिनक्स पे इस्तेमाल कर सकते हो, या फिर आप इसको डायरेक्टली ऑनलाइन भी इस्तेमाल कर सकते हो। यदि आप इस सॉफ्टवेयर का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो इसका अभी के टाइम पे बिग सेल चल रहा है, जिसमें आपको 22% का ऑफ मिल रहा है, तो आप इसको डायरेक्टली बाय कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों यदि आप चाहते हो बहुत ही सस्ता में इस सॉफ्टवेयर को इस्तेमाल करना, तो इसी सॉफ्टवेयर का एक अल्टरनेट आती है जिसको हम कहते हैं वीसीओ। चाहे तो आप वीसीओ सॉफ्टवेयर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। दोस्तों ये जो सॉफ्टवेयर है, इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करने का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, वहां पे क्लिक करके डायरेक्टली इसको डाउनलोड करके आप इस्तेमाल कर सकते हो। I hope कि दोस्तों आपको ये Video पसंद आया होगा। Video पसंद आया तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस Video को देखने के लिए धन्यवाद।